हेलो फ्रेंड्स, आज हम नंबर सिस्टम में पढ़ेंगे convert octal number to decimals number. किसी octal number को हम डेसिमल नंबर में कैसे कन्वर्ट करें, इसके लिए मेरे पास थ्री फोर्टी फाइव एक octal number है, एट मैंने लिखा है। octal number का बेस हमारा एट होता है, ठीक है। अब हम इसकी एवरी डिजिट्स को यहाँ पर लिख देंगे, जैसे मैंने यहाँ लिखा है थ्री, फोर और फाइव, तीनों डिजिट्स को मैंने लिख दिया है। अब तीनों डिजिट्स को हम क्या करेंगे, उस octal number का बेस हमारा एट है, तीनों डिजिट्स को हम एट से मल्टीप्लाई कर देंगे। Three into eight, four into eight और फाइव इंटू एट, ठीक है। अब हम इसमें पावर लगाते हैं, जो octal number का बेस एट है इसमें हम पावर लगाते हैं, जीरो से स्टार्ट करते हैं, जीरो वन और टू, ठीक है। जीरो से स्टार्ट किया, जीरो वन और टू। अब इनमें हम ब्रैकेट्स लगा देंगे, ठीक है, और प्लस का सिंबल्स लगाएंगे, राइट। इस तरीके से एक हम जो आइए इसको सॉल्व करेंगे। इसके लिए हम क्या करते हैं, थ्री इंटू एट स्क्वायर लिखा है, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे, थ्री इंटू एट स्क्वायर कितना हो गया हमारा, सिक्सटी फोर, ठीक है, राइट। अब हम प्लस का साइन लगाएंगे, फोर, ठीक है, इंटू एट को अगर हम वन से, एट की पावर वन क्या हो जाएगा हमारा, एट, ठीक है, प्लस फाइव इंटू एट की पावर जीरो क्या हो जाएगा यहाँ पर हमारा, वन। अब हम क्या करेंगे, थ्री को सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, तब हमारा रिजल्ट क्या आएगा, one ninety two plus four को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तब क्या रिजल्ट आएगा, थर्टी टू प्लस फाइव को वन से करेंगे फाइव। अब जब हम तीनों digits one ninety two, thirty two plus five को प्लस करेंगे तब हमारा रिजल्ट क्या आ जाएगा, two two nine. Two two nine क्या आया हमारा रिजल्ट, डेसिमल्स नंबर है ये, ठीक है। डेसिमल्स नंबर्स का बेस क्या होता है, टेन, तो हमने यहाँ क्या लिख दिया, टेन। अब octal number हमारा क्या था, थ्री फोर्टी फाइव और बेस क्या था, एट। जब हम थ्री फोर्टी फाइव एक octal number को चेंज करेंगे डेसिमल्स नंबर में तो हमारा रिजल्ट क्या आएगा, two two nine. Octal number का बेस हमारा एट है इसलिए एट लिखा है, डेसिमल नंबर का बेस हमारा टेन होता है इसलिए हम यहाँ टेन लिखेंगे, ठीक है। किसी भी octal number को डेसिमल्स नंबर्स में कन्वर्ट करने के लिए सबसे पहले उसके एवरी डिजिट्स को हम लिख देते हैं, फिर उसके एवरी डिजिट्स को हम एट से मल्टीप्लाई करते हैं, फिर पावर लगाते हैं जीरो वन टू और ब्रैकेट लगा के प्लस का सिंबल्स लगाते हैं। इसके बाद हम इसको सॉल्व करते हैं, जैसे थ्री इंटू एट की पावर टू यहाँ पर सिक्सटी फोर आया, इसी तरीके से फोर इंटू एट आया यहाँ पर, यहाँ फाइव इंटू वन आया है। और जब हमने थ्री को सिक्सटी फोर से मल्टीप्लाई किया वन नाइन्टी टू, फोर को एट से किया थर्टी टू, फाइव को वन से किया फाइव। अब जब इन तीनों डिजिट्स को प्लस किया तो टू टू नाइन। एक octal number three forty five को जब हमने कन्वर्ट किया डेसिमल्स नंबर में तो हमारा आंसर आया टू टू नाइन।
टू टू नाइन क्या है हमारा ये? डेसिमल्स नंबर। इस तरीके से हम किसी भी octal number को डेसिमल्स नंबर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं।